ओम सिरीगने शायनम दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन जनवरी मंगलवार के रासी फल्क के बारे में की हाँ दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथुन राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेस के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तों चल अचल संपत्ती के द्रश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और प्रस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ साथ कोई अप्रतियासित आय या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आय का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमा प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तो रचनात्मक कारों के पिरती आज आपका रुजहान बढ़े हैं अपनी कार चमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कार चेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला भी आज आपको हो सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं जबके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरे व्यक्ति पर भरुचा ना करें अनावस्शक परिसानिया उत्पन हो सकती है शाति सात परिवारिक इस्तित्या तनावपूर्ण हो सकती हैं जिसकी वज़े से घर में विखराव का माहुल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंझस बनाई रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रय को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए मातापिता से सम्मंद मधुर बनाये रखने का प्रियास करें, ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं जैसे आपके भाई-बेहन माता- पड़ोसी उन्हें सांते प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगे रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी ट जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा दोस्तो कारे भार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी नकारात्मक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों स वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शरेनी वाली हैं दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारत्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आ आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवेशाय के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर बजार में निवेश करना नापदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे टोट का चैरी से संबंदित कोई अच्छी घुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का शुक मिल सकता है आपकी आमांद आपको अपने कामों के लिए श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वैपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अध करना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्य उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवशक है जिससे समय रहते किसी भी तरह की अनहुनी को रोका जा सके शावधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान-पान पर विशेश क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिस से निर्वत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी को तुलसी का एक पत्ता चड़ाएं और साथ साथ वहीं बैठकर हनुमान चालिसा का भी पाठ एक बार बहुती सच्य मन से बहुती स्रद्ध भाब से करें जैंदोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रखी हैं समस्त की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त मनों कामनाएं भगवान बजरंग बली अवश्य ही पूर्ण करेंगे दोस्तों भगवान बजरंग बली का असिरबाद आपको प्राप्त हो सच्य दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को करना ना भूलें धन्यवाद